गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। तो आज के इस क्लास में हम लोग यहाँ पे आपका engineering drawing first year engineering drawing का कुछ MCQ इंपॉर्टेंट MCQ जो है वो मैं लेके आया हूँ। और ये जो MCQ है ये सभी फर्स्ट ईयर ट्रेड के लिए, चाहे आप फिटर हो, इलेक्ट्रीशियन हो, डीजल हो या फिर कोई भी अदर ट्रेड से हो, सभी बच्चों के लिए कॉमन पेपर रहता है फर्स्ट ईयर में। और ये जो अभी मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा ये सारे क्वेश्चन सभी ट्रेड के फर्स्ट ईयर के बच्चों के लिए है, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग सबको जो पहले चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। और ऐसे ही वीडियोज़ जो अब जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो जाएगा रेगुलर आपका आते रहेगा, इसलिए आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, ठीक है। और डब्ल्यू सी एस वगैरह का जो वीडियो है वो मैंने सारा वीडियो जो अपलोड कर दिया है निम्मी क्वेश्चन बैंक का, और previous Year Question पेपर वो भी मैं अपने चैनल पे अपलोड कर रहा हूँ, तो आप लोग उसको ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन जो उसको यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। इंजीनियरिंग पैमाने में चिन्ह एम फाइव पैमानों को डैश इंगित करता है। तो पहला क्वेश्चन आपको बताना यहाँ पे एम फाइव जो होता है ना, इसका मेजरमेंट क्या रहता है, आपका स्केल का जो मेजरमेंट है वो आपको बताना है, ठीक है, अनुपात एम फाइव का। तो आप लोग पढ़े होंगे M zero, M one, M two, M three, इस तरह से करके सारा पैमाना होता है। तो एम फाइव जो होता है ना, एम फाइव इसका होता है आपका वन बाय टू हंड्रेड, तो याद रहेगा वन बाय टू हंड्रेड होता है एम फाइव का। और चलिए मैं यहाँ पे सारा टेबल ही आपको दिखा देता हूँ। देखिए एम वन जो होता है ना, इसका यदि हम लोग बात करें तो एम वन का देखिए यहाँ पे अन्य छोर पर जो पैमाना होता है वो ये होता है, एक छोर पर पैमाना ये होता है, याद रखना आपको। एम टू का ये होगा, एम थ्री ये हो जाएगा, एम फोर जो वो ये होता है, और एम फाइव की हम लोग यहाँ पे इस बार जो क्वेश्चन में था वो क्या था आपका एम फाइव था, जिसका कि वन बाय टू हंड्रेड होता है, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे टोटल एट का जो है यहाँ पे टेबल में दे दिया गया है आपका, इसको आपको याद रखना है, ठीक है। ये कोई भी इसमें से कोई भी पूछा जा सकता है, जैसे इस बार एम फाइव पूछा था उस तरह से हो सकता है कि आपसे एम एट पूछ लिया जाए, तो इसलिए ये टेबल आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या आपका क्वेश्चन नेक्स्ट जो है वो है आपका ए वन आकार की रेखांकन सीट, ठीक है। ए वन साइज का जो सीट होता है आपका ड्राइंग सीट होता है, ठीक है, उसका आपको डायमेंशन बताना है, मेजरमेंट क्या होगा बताइए जल्दी से। ए वन साइज का आपसे पूछा गया, चार ऑप्शन आपको यहाँ पे दिया गया, देख लीजिए। ए वन साइज का आपसे पूछा गया और चार ऑप्शन आपको दिया गया, बताना है आपको कौन सा इसका राइट आंसर होगा। ए वन साइज का drawing sheet, A one size के ड्राइंग सीट का आपको आंसर यहाँ पे कमेंट करना है, ठीक है। तो ये देखिए चार ऑप्शन आपको यहाँ पे दिया गया है। ए वन साइज़ का आपसे ड्राइंग सीट का पैमाना मेजरमेंट जो है ड्राइंग सीट का पूछा गया। चलिए यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं आपको, सारा टेबल ही दिखा देता हूँ पहले, ठीक है। तो टोटल जो यहाँ पे होता है आपका चार होता है, जिसमें से यहाँ पे देखिए ए जीरो से आपका शुरू होता है, ए वन होता है, A two, A three, A four, ठीक है। टोटल ए फाइव हो गया, मतलब आपका पाँच हो गया टोटल, ठीक है, जिसमें कि A zero, A one, A two, A three, A four. आपको यहाँ पे इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, तो इस क्वेश्चन में आपसे जो पूछा गया है वो है आपका ए फाइव का, sorry A four, A four का आपसे पूछा गया है, ए फोर का, है ना। चलिए एक बार देख लेते हैं किसका पूछा गया था। अच्छा ए वन का पूछा गया है, ठीक है, ए वन आकार का पूछा गया है। तो ए वन का देखिए यहाँ पे क्या है, ए वन का आपका पाँच सौ चौरानवे इंटू आपका है एट हंड्रेड फोर्टी वन, ठीक है, five hundred ninety four into eight hundred forty one. तो इसमें से आपसे कोई भी पूछा जा सकता है एग्जाम में, ये नहीं ए जीरो ए वन ही पूछेगा, ए जीरो भी पूछ सकता है, ए टू भी पूछ सकता है, ए थ्री ए फोर कोई भी पूछा जा सकता है, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पे सारा डाटा लाया है ताकि आप लोग इसको रिवाइज़ कर सकें, इसको याद रख सकें, ठीक है, क्योंकि कोई भी एग्जाम में आ सकता है, ए फोर भी पूछ सकता है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन में पूछा था वो था आपका ए वन, और ए वन का हो गया आपका पाँच सौ चौरानवे एम एम और आपका आठ सौ इकतालीस एम एम, ठीक है, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था वो क्या है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको डी वन, ठीक है, Drawing बोर्ड का आप लोग पढ़े होंगे, Drawing बोर्ड, उसमें डी वन साइज़ का जो होता है ना उसका आपको आकार बताना है कौन सा होगा सही answer. D one size drawing board का डी वन साइज़ का जो Drawing बोर्ड होता है उसका यहाँ पे कौन सा ऑप्शन होगा, डी वन का आपको बताना है, ठीक है। पहला ऑप्शन यहाँ दिया गया है, चार ऑप्शन आपको मिल रहा है, आपको बताना है डी वन का जो है सही आंसर कौन सा होगा। चार ऑप्शन में से बताइए जल्दी से डी वन साइज़ का कौन सा होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए नंबर, ठीक है। डी वन साइज़ का जब भी पूछे तो उसका राइट आंसर हो जाएगा एक हज़ार सात सौ और पच्चीस। चलिए मैं इसका टेबल दिखा देता हूँ सारा। तो Drawing बोर्ड जो होता है आपका कुछ इस तरह से आपका नज़र आता है, ठीक है। Drawing बोर्ड जो होता है इस तरह से होता है, जिसका ये भी क्वेश्चन में आता है। ये जो दो पट्टी देख रहे हैं लास्ट में लगा रहता है, इसको क्या बोलते हैं, तो इसको बेटन बोलते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। और यहाँ पे कार्यकारी एज जो होता है, वर्किंग एज जो होता है उसको क्या बोलते हैं, तो उसको इबोनी बोलते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। और ये सारे जो रहते हैं ये सारे क्या कहलाता है, तो ये सारा स्ट्रिप कहलाता है, ठीक है। और ये स्क्रू के माध्यम से यहाँ पे Drawing बोर्ड पे बेटन जो होता है वो कसा हुआ रहता है। तो ये बेसिकली Drawing बोर्ड है। अब इसका आकार यदि हम लोग देखें तो ये चार साइज़ में यहाँ पे पाया जाता है, D one, D zero, D one, D two, D three. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन था उसमें डी वन के बारे में आपसे पूछा गया था, तो डी वन आप देख सकते हैं यहाँ पे डी वन जो है इसका साइज़ क्या है आपका, तो एक हज़ार into seven hundred into twenty five, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ पे आपसे पूछा गया था। तो एग्जाम में आपसे कोई भी इसमें से पूछा जा सकता है, डी जीरो भी पूछा जा सकता है, डी थ्री पूछा जा सकता है। तो आपको चारों का वैल्यूज़ है उसको याद रखना है, ठीक है। और इसका यदि पीडीएफ आपको चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप पे इसका पीडीएफ मिलेगा, Teligram Group आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। और यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि मैं इस तरह के कंटेंट जो आपके लिए वो लेके आता रहूँ रेगुलर, ठीक है। इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है। आप लोग जो एरो हेड पढ़ते होंगे, तीर जो देखते होंगे, तीर का निशान डायमेंशन जब हम लोग करते हैं, ठीक है, तो इसका जो लास्ट लास्ट में होता है डायमेंशन लाइन के, यहाँ पे एरो हेड लगा हुआ होता है ना, तो इसका आपको बताना है लंबाई और चौड़ाई का रेशियो क्या रहता है।
एरोहेड जो होता है उसका लंबाई और चौड़ाई का रेशियो क्या होता है? तो चार ऑप्शन आपको यहाँ पे दिया गया है। तो एरोहेड जो इस तरह से बनाते हैं इसका आपको बताना है लंबाई और चौड़ाई का रेशियो क्या रहता है। तो लंबाई जो होता है वो three ratio three is to one के रेशियो में होता है, ठीक है, सभी बच्चे जानते होंगे थ्री इस टू वन का रेशियो इसका राइट आंसर होता है। तीन नंबर क्या होगा, राइट आंसर होगा। तो इसको यहाँ पे दिखा, दिखा यहाँ पे देखिए आप अच्छे से इसको समझ भी सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका एरोहेड हो गया। एरोहेड में देखिए ये वाला जो पार्ट लंबाई है और ये वाला पार्ट चौड़ाई है, ठीक है। चौड़ाई वन एम एम रहता है और लंबाई थ्री रहता है, यानी रेशियो कितना हो गया, थ्री इस टू वन का रेशियो हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ है आपका एरोहेड का जो कि पूछा गया है, ठीक है। और ये देखिए ये जो है क्लोज्ड है और फील्ड एरोहेड उसको बोलते हैं, इसको क्लोज्ड बोलते हैं, और ये ओपन एरोहेड है क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं इस ये वाला पार्ट जो खुला हुआ है इसलिए इसको ओपन बोलते हैं, और इसमें सारा कुछ जो है कंप्लीट है इसलिए इसको क्लोज बोलते हैं, और ये वाला क्या है पूरा भरा हुआ है इसलिए इसको फील्ड बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान देना है। और ये जो झुका हुआ रहता है ये कितना से रहता है, पंद्रह से नाइन्टी डिग्री इस तरह से यहाँ पे रहता है, ठीक है। ये सारी चीज़ याद रखना है आपको। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या आपका यहाँ पे तृतीय, ये देखिए आप जो ये देख रहे हैं प्रतीक जो दे रहे हैं, सिंबल जो देख रहे हैं, ठीक है, ये बताना आपको कौन सा यहाँ पे प्रक्षेप का है। ये जो सिंबल आप लोग यदि पढ़े होंगे ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, तो उसमें आप लोग सिंबल ड्रॉ करते होंगे फर्स्ट एंगल का और थर्ड एंगल सिंबल, है ना। तो ये जो इस तरह से सिंबल आपका बनता है, इस तरह से कुछ बनता है, ये वाला सिंबल किसका है, फर्स्ट एंगल का है या थर्ड एंगल का है। तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए आपको मिल रहा है, चार ऑप्शन है यहाँ पे। पहला जो है आपका ये है और दूसरा ये, तीसरा चौथा, ठीक है। तो कैसा था Drawing आपका, कुछ इस तरह से आपका सिंबल था, याद रखिएगा। बड़ा वाला भाग जो है इसका टेपर के बड़े वाले सेक्शन के नज़दीक है। तो ये कौन सा है आपका, सभी आंसर कीजिए जल्दी से, कौन सा होगा इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका प्रथम कोणीय प्रक्षेप, ठीक है, फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन हो जाएगा इसका राइट आंसर। आप लोग प्रोजेक्शन चैप्टर पढ़े होंगे तो उसमें सिंबल ड्रॉ करने के लिए आपको बताया गया होगा। पहले जो था जब आपका ऑफलाइन पेपर होता था सिंबल ड्रॉ करने के लिए भी पूछा जाता था, फर्स्ट एंगल सिंबल ड्रॉ कीजिए, थर्ड एंगल कीजिए, उसी तरह से। तो यहाँ पे देख लीजिए एक बार, यहाँ पे मैंने बता दिया है, दोनों का सिंबल आपको दिखा दे रहा हूँ। तो ये फर्स्ट एंगल है, फर्स्ट एंगल में देखिए ये जो बड़ा पार्ट है ना, टेपर सेक्शन का जो बड़ा पोर्शन है, लंबा वाला भाग, ये बड़े वाले सर्किल के नज़दीक होता है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे आपको दो सर्कल दिख रहा होगा, इसमें बड़ा वाला सर्कल जो है बाहर वाला सर्कल और ये जो बड़ा वाला भाग है ये दोनों एक दूसरे के सामने होता है। वही आप यदि थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में देखेंगे, थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में देखिए क्या होता है, ये बड़ा वाला जो भाग है सर्कल का वो इसके टेपर सेक्शन के छोटे वाले भाग के नज़दीक होता है। समझ में आ गया। तो थर्ड एंगल कैसे पहचानेंगे, तो बड़ा वाला जो सर्कल है वो छोटे वाले की तरफ रहेगा और फर्स्ट में क्या होगा, दोनों बड़ा वाला भाग जो है वो एक दूसरे के नज़दीक रहेगा, ठीक है। तो कोई कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए इसमें, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके लिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। और ये आपका फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन आप लोग जानते होंगे, फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन जो होता है इसमें ऑब्जेक्ट जो होता है वो आपका जो कि देखने वाला होता है और जो जहाँ पे उसका प्रोजेक्शन बनता है उसके बीच में रखा जाता है। और वही हम लोग थर्ड एंगल प्रोजेक्शन जो होता है इसमें आपका जो होता है ऑब्जेक्ट जो होता है कहाँ पे रहता है, तो ऑब्जेक्ट देख सकते हैं इस तरह से आपका रहता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके सामने आ चुका है और ये आपका सममितीय स्केल पर आधारित है। आर एफ फैक्टर आप लोग पढ़े होंगे, रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन जिसको बोलते थे, रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन, इसका यहाँ पे बताना आपको, ठीक है। सममिति स्केल पर आर एफ का सटीक मान बताना कितना होता है, सममिति स्केल पर आर एफ का सटीक मान कितना होता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिया गया है, ठीक है। तो बताइए सममिति प्र-, प्रक्षेप में आपको आर एफ का जो होता है सटीक मान कितना होता है, आर एफ फैक्टर का, बताइए जल्दी से क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इसका हो जाएगा आपका दो बटे तीन under root two by three, ठीक है। ये चीज़ याद रखिएगा, तीन नंबर इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है आपका यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन दृश्यों वाला वस्तु के प्रक्षेप को क्या कहते हैं। तीन, तीन दृश्य वाला वस्तु के प्रक्षेप, प्रक्षेप को क्या कहते हैं, तीन दृश्य वाला पूछ रहा है, ठीक है। तीन दृश्य वाला वस्तु के प्रक्षेप को क्या कहते हैं, तो आप लोग पढ़े होंगे लंबकोणीय प्रक्षेप, जिसको बोलते हैं ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, है ना। लंबकोणीय प्रक्षेप, ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन। और इसमें आप लोग क्या पढ़ते हैं, इसमें हम लोग बनाते हैं फ्रंट व्यू बनाते हैं, उसके बाद टॉप व्यू बनाते हैं, है ना, उसके बाद साइड व्यू बनाते हैं। तो ये तीन हो गया, तो यही पूछा गया आपसे यहाँ पे तीन दृश्य, तो front view, side view, top view, ये तीन दृश्य किसमें रहता है, तो ये लंबकोणीय प्रक्षेप यानी ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में होता है। तो राइट आंसर कौन सा होगा इसका, दो नंबर जो होगा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे समषष्ठभुज, नियमित समषष्ठभुज के आंतरिक कोण का मान होता है, बताइए जल्दी से। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आंतरिक आपको षष्ठभुज का बोल रहा है, आंतरिक कोण का मान कितना होता है, सम षष्ठ, नियमित षष्ठभुज के आंतरिक कोणों का मान कितना होता है। तो षष्ठभुज आप लोग देखे होंगे, षष्ठभुज कुछ इस तरह से आपका षष्ठभुज इस तरह से रहता है, ठीक है। इसका आंतरिक कोण का मान बताना, ये वाला जो आंतरिक कोण, यहाँ पे जो कोण बनता है, यहाँ पे जो कोण बनता है, ये जो कोण बनता है, ये आंतरिक कोण कहलाता है इसका, और इसका आपको मान बताना है कितना होता है। जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए, जितने भी बच्चे लाइव देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएंगे कितना इसका मान होगा, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला याद रखिएगा आप लोग, जब भी इस तरह के क्वेश्चंस आ जाए आपको, N minus two into one eighty by N, ठीक है, ये फॉर्मूला है आपका। तो यहाँ पे षष्ठभुज की बात हो रही है, षष्ठभुज, षष्ठभुज में कितना भुजा होता है, तो छः भुजा होता है, यानी एन के जगह हम लोग क्या रखेंगे, छः रखेंगे। तो एन के जगह यहाँ पे छः रखिए और सॉल्व कीजिए, छः में यहाँ पे छः रखेंगे और दो घटाएंगे तो चार हो जाएगा। तो यहाँ पे चलिए मैं लिखता हूँ आगे, चार हो गया इधर, छः में दो गया, उसके बाद एक सौ अस्सी इधर हो गया और नीचे में एन था तो एन के जगह छः रखेंगे, उसके बाद कटाएंगे तो ये तीन से कट जाएगा, ये दो बार में कटेगा और इससे कटाएं तो ये साठ बार में कटेगा, यानी दोनों गुना करेंगे तो एक सौ बीस डिग्री आ रहा है, ठीक है।
कितना आ रहा है, 120 डिग्री आ रहा है। और आप ऐसे भी इसको देख सकते हैं, ये जो होता है ना इस तरह से आपका रहेगा, इसको याद रखिएगा। ये जो कोण होता है ये 120 हो गया, तो बाह्य कोण जो हो गया ये वाला कितना हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि टोटल जो आपका यहाँ पे बनेगा ये कोण जो होगा कितना का होगा, 180 डिग्री का होगा। तो अंदर यदि 120 बन रहा है तो बाहर 60 डिग्री बनेगा, बाह्य कोण कितना होगा, 60 डिग्री होगा। ये चीज़ याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और यहाँ पे सारा टेबल भी मैंने यहाँ पे दे रखा है, इसको आप देख लीजिएगा। यदि ट्रायंगल का बात करेगा तो इसमें साइड तीन होता है और सम ऑफ एंगल जो होगा वो कितना हो जाता है, इसका सम ऑफ एंगल 180 डिग्री होता है। और शेप यदि इस देखें ट्रायंगल इस तरह से दिखता है आपका, और ईच कोण जो होता है ये 60 डिग्री का होता है, ठीक है। उसी तरह यहाँ पे सारा कुछ दिया गया है। यहाँ पे हेक्सागोन पूछा गया था तो हेक्सागोन में छः साइड होता है और टोटल यदि एंगल के अंदर के एंगल का बात करें तो 720 डिग्री का होगा, और एक का बात करें तो यहाँ पे कितना डिग्री का होता है, तो एक जो होता है वो 120 डिग्री का होता है, जो कि पूछा गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या आपका, गुप्त रेखाएं किस प्रकार बनाई जाती है, ठीक है। तो गुप्त रेखा जो होता है आपका हिडन लाइन जिसको बोलते हैं, ठीक है, छुपा हुआ, उसको आपको किस तरह से बनाया जाता है आपको बताना है। हिडन लाइन को किस तरह से बनाया जाता है, आप लोग लाइन चैप्टर में पढ़े होंगे, बहुत सारे बहुत प्रकार का लाइन पढ़े होंगे, सेंटर लाइन, हिडन लाइन हो गया, डॉटेड लाइन हो गया, बहुत तरह के लाइन आप पढ़े होंगे। तो बताइए कौन से किस प्रकार से बनाया जाता है आपको यहाँ पे गुप्त रेखा यानी हिडन लाइन। तो इसका राइट आंसर होगा आपका कैसा, डैश संक्रिय रेखा, ठीक है, डैश संक्रिय रेखा यानी ए नंबर जो होगा इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रेखा का वह कौन सा आयाम का एक भाग होता है, रेखा का कौन सा प्रकार आयाम का एक भाग होता है, बताइए। रेखा का कौन सा प्रकार जो होता है वो आयाम का एक भाग होता है, यानी डायमेंशन का आपका एक भाग होता है, कौन सा होगा, तो इसका राइट आंसर होगा विस्तार रेखा, यानी तीन नंबर जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा इसका, ठीक है। तो जो भी बच्चे लेट से जुड़े हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा यदि नहीं किए हैं तो, और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा, ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसा कंटेंट जो वो रेगुलर लेके आता रहूँ, इसलिए आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नियमित पंचभुज के आंतरिक कोणों का मान डैश डिग्री होता है, बताइए। इस बार पंचभुज का पूछा गया, पिछले बार क्या था आपका, पिछले बार षष्ठभुज का पूछा गया, तो इस बार पंचभुज का पूछा गया है कि आंतरिक कोणों का मान कितना होगा। तो पंचभुज में कितना भुजा होता है, पाँच भुजा होता है, और फॉर्मूला मैंने क्या बताया था आपको, N into N minus two into आपका एक सौ अस्सी डिग्री बटे एन, है ना। तो यहाँ पे एन के जगह पाँच रखेंगे, चलिए रखते हैं, एन के जगह यदि पाँच रख दें तो पाँच माइनस दो हो गया इंटू एक सौ अस्सी हो गया, और नीचे यदि हम लोग रखेंगे पाँच रखेंगे तो इसको सॉल्व करेंगे तो पाँच में तीन दो गया तो तीन बच गया इधर, और इधर आपका एक सौ अस्सी हो गया और नीचे पाँच हो गया। अब इसको भाग दीजिए और कटा छटा के इसको सॉल्व कर लीजिए, आ जाएगा आपका एक सौ आठ डिग्री, ठीक है। एक सौ आठ डिग्री इसका राइट आंसर होगा, जो कि आपको इसको भाग देने पे आ जाएगा। तो भाग देंगे तो देखिए तीन बार में एक कटेगा, उसके बाद बचेगा छः, अब इसको गुना करेंगे तो ये एक सौ आठ डिग्री हो जाएगा, ठीक है ना। तो याद रखिएगा पंचभुज के जो आंतरिक कोणों का आंतरिक कोण होता है वो कितना होता है, एक सौ आठ डिग्री का होता है, और षष्ठभुज का कितना था, एक सौ बीस डिग्री था, ठीक है।
चलिए और देखते हैं आगे क्या क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, एक दूसरे के संबंध में प्रत्येक भाग की स्थिति दर्शा दर्शाने वाला रेखा डैश कहलाता है। बताइए, एक दूसरे के संबंध में प्रत्येक भाग की स्थिति दर्शाने वाला रेखा डैश कहलाता है, क्या कहलाएगा ये? इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा संयोजन रेखाएं, ठीक है, याद रखिएगा संयोजन रेखा यानी एक नंबर जो होगा इसका राइट आंसर होगा। चलिए ठीक है, तो आज की क्लास में इतना ही क्वेश्चन रखते हैं। इसका पीडीएफ जो आप टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। और previous Year Question पेपर जो वो भी चैनल पे अपलोड कर दिया गया है, उसको यदि आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।